क्या आप भी एक एंड्रॉयड फ़ोन यूज करते हैं और आपके एंड्रॉयड फ़ोन में आपको एक प्रॉब्लम है कि जब भी आपके पास किसी का भी इनकमिंग कॉल आता है या आप किसी को भी कॉल लगाते हैं, कॉल लगाने के बाद आप उस कॉल का रिकॉर्डिंग चालू करना चाहते हैं तो जो आपका डायलर है वो आपको वार्निंग देता है कि आप एक कॉल रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और सामने वाले को भी पता चल जाता है कि आप उसकी कॉल को रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे आप अपनी इस प्रॉब्लम को आप हटा सकते हैं अपने फ़ोन में, ताकि जो आपका डायलर है किसी को भी वार्निंग ना दे कि आप उसकी कॉल को रिकॉर्ड कर रहे हैं और उसकी कॉल को आप रिकॉर्ड भी कर पाएँ। जैसे आप यहाँ पर अपने डायलर को ओपन करते हैं, यहाँ पर आप डायलर पर क्लिक करके कहीं पर भी आप डायल करते हैं कुछ भी, जैसे हम यहाँ पर डायल कर देते हैं और इसे हम कॉल लगाएंगे। कॉल लगाने के बाद जैसे इसमें कॉल लग जाता है, लगने के बाद अगर आप इसे रिसीव करना चाहते हैं, यानी कि आप यहाँ से रिकॉर्डिंग इसका करना चाहते हैं, रिकॉर्डिंग करने का ऑप्शन आपको मिल जाता है। अगर आप इसे रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं, रिकॉर्डिंग करते समय अगर आप इसके कॉल को आप रिकॉर्ड कर रहे हैं और रिकॉर्ड करते समय अगर आप यहाँ से रिकॉर्डिंग करते हैं तो आपको एक वार्निंग मिल जाती है। तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे ताकि सामने वाले पर्सन को रिकॉर्डिंग की वॉइस वार्निंग ना जाए कि आप उसकी कॉल को रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो इसे आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, सामने वाले को पता नहीं चलेगा कि आप उसकी कॉल को रिकॉर्ड कर रहे हैं और आपके पास वार्निंग भी नहीं आएगा। इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उस एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। डाउनलोड करने के बाद आप उसे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से वह एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके से। यहाँ पर आपको प्रेफरेंस इंजन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे T T S L E X X आपको ये सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप इसे सेलेक्ट करते हैं ओके कर देना है। जैसे आप इसे ओके करेंगे, ओके करने के बाद यहाँ से बैक आ जाइए। अगर आपको इस तरीके से नहीं मिलता है तो आपको जाना होगा अपने सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आप इस सर्च पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है स्पीक। जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे स्पीक तो आपके सामने अभी यहाँ पर आ जाएगा स्पीच के नाम से एक सेटिंग। तो हम यहाँ पर सर्च करेंगे, यहाँ पर आ जाएगा टेस्ट टू स्पीच आउटपुट, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे वही सेटिंग आ जाएगा, इस पर टच करिए और इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इतना काम करने के बाद आप यहाँ से बैक आ जाइए। बैक आने के बाद अब आपको अपने डायलर पर लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद ऐप इन्फो मिल जाएगा, इस पर टच करेंगे। जैसे आप इस पर टच करते हैं यहाँ पर मिल जाएगा स्टोरेज, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ओके कर देंगे। इतना काम करने के बाद यहाँ से बैक आ जाइए। बैक आने के बाद अब आपको अपने फ़ोन का जो आपको स्विच ऑफ कर लेना है। एक बार अपने मोबाइल फ़ोन का पावर ऑफ करेंगे। पावर ऑफ करने के बाद फिर आप क्या करेंगे कि आप देखेंगे कि आप कहीं पर भी कॉल लगाएंगे फिर आपको वार्निंग सुनाई नहीं देगा। जैसे हम यहाँ पर डायल पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हम एक कॉल लगा देते हैं इस तरीके से। कॉल लगाने के बाद अभी आप देखेंगे कि ये कॉल रिसीव भी हो जाएगा, जैसा कि देख सकते हैं।
Come to zero.
और हम यहाँ से इस कॉल को रिकॉर्ड करते हैं और देखते हैं कि वार्निंग सुनाई देगा या नहीं।
आपका वर्तमान खाता बैलेंस सात सौ और बयासी।
दशमलव दो नौ
तो जैसा कि आप देख रहे होंगे कॉल यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है, बट हमें वार्निंग कोई भी सुनाई नहीं दिया है और कॉल रिकॉर्डिंग हमारा सेव भी हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप अपने गूगल के डायलर में इस वार्निंग को बंद कर सकते हैं और आप किसी का भी कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं और सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा और आपका वार्निंग भी सुनाई नहीं देगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।